चलिए आगे बढ़ रहे हैं और रुक कर रहे हैं इस वक्त की एक और बड़ी खबर का। और इस वक्त की एक और बड़ी खबर आपको बताएं, कांस्टेबल भर्ती परीक्षा से पहले ATS की बड़ी कार्रवाई है और ATS के द्वारा यह बड़ा कदम उठाया गया। परीक्षा पास कराने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया गया है और मेघराज मीणा, बेदीराम मीणा को इस दौरान गिरफ्तार कर लिया गया। ये ऐसे लोग थे जो कि परीक्षा में पास कराने को लेकर के एक नेक्सस एक लंबे समय से चल रहा था। आठ लाख रुपए लेकर के ये पास कराने का काम करते थे। जयपुर के जगतपुरा में योजना बनाते ATS ने इनको इस दौरान धर दबोचा है, यानी कि ATS का एक्शन देखने को मिला है और ATS के द्वारा कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में बड़ी कार्रवाई होती हुई नजर आई है। परीक्षा पास कराने वाले गिरोह का इस दौरान ATS की टीम ने भंडाफोड़ किया है। मेघराज मीणा और बेदीराम मीणा को इस दौरान गिरफ्तार किया गया। दरअसल पेपर में आ, पेपर पास कराने को लेकर के आठ लाख रुपए की डिमांड थी। परीक्षा पास करवाने वाले ये शातिर लोग थे। जयपुर के जगतपुरा में ये योजना बनाते नजर आ रहे थे और ATS ने इस दौरान इनको रंगे हाथों दबोच लिया है, इनको गिरफ्तार कर लिया है। कांस्टेबल भर्ती परीक्षा से पहले ATS के द्वारा यह बड़ी कार्रवाई की गई है और परीक्षा पास कराने वाले गिरोह का इस दौरान भंडाफोड़ हुआ है, यानी कि खुलासा हुआ है। एक समय से ये जो गिरोह था वो सक्रिय नजर आ रहा था और परीक्षा पास कराने को लेकर के पैसे लेकर के ये सब कुछ काम किया जाता था। और अजमेर से हमारे संवाददाता जावेद हमारे साथ जुड़ चुके हैं, जरा सीधा उनका रुख कर लेते हैं। जावेद, क्या अभी तक इस पूरे मामले को लेकर जानकारी, क्योंकि भर्ती परीक्षा को लेकर के पास कराने के एवज में पैसे लिए जाते थे और ये गिरोह जो है कितने समय से सक्रिय था, कैसे इसके बारे में जानकारी मिलती है, ATS के द्वारा एक्शन लिया गया और कौन कौन लोग अभी तक रडार पर हैं ATS की? जावेद मुझे सुन पा रहे हैं? जावेद, मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक? लगता है कुछ टेक्निकल इशू आ रहा है, जरा वापस से कनेक्ट करेंगे हम जावेद को और उनसे जानने की कोशिश होगी कि कांस्टेबल भर्ती परीक्षा आखिर जिस तरीके से ये पूरा प्रकरण सामने आता है और इसमें पेपर में दरअसल छात्रों को पास कराने के एवज में लाखों रुपए उनसे लिए जाते थे और ये गिरोह एक लंबे समय से सक्रिय बताया जा रहा है। अब ऐसे में इस गिरोह के कितने और सदस्य हैं जो कि अभी तक पुलिस और ATS की टीम के रडार से अभी तक बाहर हैं, या फिर अब मान लिया जाए कि क्या ये गिरोह के वही सदस्य हैं जो कि पूरे प्रदेश के अंदर या बाकी हिस्सों में भी इसी तरीके से गिरोह चलाते हैं, जहां पर भर्ती परीक्षाओं में छात्रों को पास कराने की एवज में पैसे लिए जाते रहे हैं। ये गिरोह कितने समय से काम कर रहा था, कहां कहां पर इनका नेटवर्क बना हुआ था?
चलिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे संवाददाता जावेद जुड़ चुके हैं। जावेद, व्यवस्थाएं क्या नजर आती हैं वहां पर, सुरक्षा व्यवस्था क्या है और वहां पर इंतजाम क्या नजर आ रहे हैं?
देखिए शुभेंदु, मैं आपको बता देता हूं कि अजमेर जिले भर के अंदर जो है आज जो है कांस्टेबल भर्ती परीक्षा है। लगभग सत्ताईस सेंटर ने बनाए हैं जहां पर पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद है। प्रत्येक सेंटर के ऊपर लगभग पुलिस का जाब्ता तैनात है और हर एक सेंटर के ऊपर इन्होंने जो है जैमर लगाए हुए हैं जिससे नकल की कोई गुंजाइश नहीं बच सके। आपको साफ तौर से बता देता हूं कि जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पे आ रहे हैं प्रत्येक सेंटर के ऊपर लगभग पाँच सौ अभ्यर्थी हैं जो परीक्षा देंगे और उन अभ्यर्थियों को पूरी तरीके से जांच परख के पूरी तरीके से उनकी जाँच करके उसको अंदर प्रवेश दिया जा रहा है। फिर लंबी आस्तीन की शर्ट नहीं पहनी जा रही, शूज अलाउ नहीं है, महिला को लड़की जो आ रही छात्रा उनको चुन्नी अलाउ नहीं की जा रही है। बिल्कुल पूरी तरीके से जांच परख की ही अभ्यर्थियों को अंदर भेजा जा रहा है।
जावेद, जरा इस, इस बारे में जरा दोबारा से बताइए, क्योंकि जो छात्र इस वक्त सेंटर पर पहुंच रहे हैं या पहुंच चुके हैं, क्या-क्या वहां पर एहतियात बरते गए हैं, क्या-क्या वहां पर नियम तय किए गए हैं और किस लिए छात्रों को बाहर भी किया जा रहा है, जरा बताइए एक बार फिर से।
वहीं देखिए शुभेंदु, आपको बता देता हूं कि जिस तरीके से आज कांस्टेबल भर्ती परीक्षा है, यहाँ पे अभ्यर्थियों को बिल्कुल पूरी तरीके से स्ट्रिक्ट किया गया था पूर्व में भी कि आप लंबी शर्ट, लंबी आस्तीन की शर्ट पहन के नहीं आएंगे, शूज पहन के नहीं आएंगे। वो जो भी अभ्यर्थी अगर इस तरीके से लंबी शर्ट के आस्तीन पहन के आ रहा है उसको अलाउ नहीं किया जा रहा है और जो शूज पहन के आ रहा है शूज बाहर खोले जा रहे हैं। पूरी तरीके से जांच परख के अंदर किया जा रहा है। जिस तरीके से जो नॉर्म्स अकॉर्डिंग इन्होंने नियम बनाए थे उन्हीं नियम के हिसाब से पूरी तरीके से अभ्यर्थियों को प्रवेश दिया जा रहा है। यहाँ से आठ बजे सात बजे से ही प्रवेश प्रक्रिया चालू हो गई थी। अभ्यर्थी प्रत्येक सेंटर के ऊपर लगभग पाँच सौ से अधिक अभ्यर्थी आ रहे हैं और अभ्यर्थियों का अभी भी बदस्तूर आना जारी है। प्रत्येक सेंटर्स के ऊपर लगभग लगभग जो है पूरी पुलिस का जाब्ता तैनात है। पूरी तरीके से यहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद है। जी शुभेंदु,
तस्वीरें हम आप अपने सभी दर्शकों को दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले ये बड़ी खबर है, जो भी छात्र इस वक्त ये परीक्षा देने के लिए जा रहे हैं उनके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है ये समझना कि वहां परीक्षा सेंटर पर क्या-क्या नियमों को फॉलो किया जा रहा है। जैसे कि हमारे संवाददाता जावेद खान ने बताया कि पूरी जो बाजू की आपकी शर्ट है वो आपको पहन के नहीं जाने देना है, आप अगर कोई भी ज्वेलरी अगर पहन करके जा रहे हैं उसको भी बाहर उतार दिया जाएगा, सुरक्षा कारण है। और ये परीक्षा केंद्र के लिए पहले से ही नियम तय किए गए थे जिसके आधार पर फिलहाल ये चीजें देखी जा रही हैं। जावेद, देखिए जरा आप परीक्षा केंद्र के बाहर हैं, जरा तस्वीरें दिखाइए, वहां पर क्या तस्वीरें इस वक्त नजर आ रही हैं। छात्र पहुंच चुके हैं वहां पर, सिक्योरिटी रीजंस के द्वारा जो है उनको रोका भी जा रहा है, चेक किया जा रहा है बाकायदा।
देखिए शुभेंदु, मैं एक बार अपने कैमरा पर्सन से कहूंगा कि हमारे दर्शकों को दिखाएं कि किस तरीके से यहाँ पे आ, सभी छात्र अभ्यर्थी यहाँ पे मौजूद हैं। अपनी अपनी जो है परीक्षा के रूम्स की इनकी जांच की जा रही है। यहाँ पे पुलिस प्रशासन भी पूरी तरीके से चप्पे चप्पे पे तैनात है। उनको पूरी तरीके से जो है परखा जा रहा है, जांचा जा रहा है। जो अभ्यर्थी जो लंबी बाजू की शर्ट पहन के आ रहे हैं उनको, उनको उतारने के लिए कहा जा रहा है पूरी तरीके से कि लंबी बाजू की शर्ट यहाँ पे अलाउ नहीं है, ज्वेलरी यहाँ पर अलाउ नहीं है, शूज यहाँ पर अलाउ नहीं है, अगर कोई बैग वगैरह भी लेकर आए तो कुछ यहाँ पर अलाउ नहीं किया गया। सिर्फ और सिर्फ उनको यहाँ पर जो दो पेन और शर्ट, टी शर्ट और पैंट के अंदर अलाउ किया गया है, जिसको लेकर के पूरा पुलिस प्रशासन भी मुस्तैद है और जो शिक्षा विभाग है वो भी मुस्तैद है। जी शुभेंदु।
बिल्कुल, और पूरी तरीके से प्रशासन इस वक्त मुस्तैद नजर आ रहा है। दो पालियों में इस दौरान ये परीक्षा होनी है, लेकिन अभी तक जावेद इसमें कुछ साफ हो रहा है कितने जो अभ्यर्थी हैं जो कि फर्स्ट पाली के अंदर उन्होंने एनरोल किया है और द्वितीय पाली के अंदर भी कितने छात्रों ने एनरोल किया है, वहां पर कितने छात्रों की संख्या बताई जा रही है, कितने छात्रों ने पेपर के लिए अपनी तैयारी दी है?
देखिए, लगभग अभी सूत्रों से जानकारी मिली है कि लगभग लगभग जो अजमेर जिले के अंदर जो अभ्यर्थी आएंगे वो वो नब्बे हजार नौ सौ समथिंग जो है कुछ नब्बे हजार के आसपास अभ्यर्थी यहाँ पर परीक्षाएं देंगे। इसको लेकर के जो है और अजमेर से जो अभ्यर्थी हैं वो लगभग पैंतालीस से या अड़तालीस अभ्यर्थी हैं, जो अड़तालीस हजार जो अभ्यर्थी हैं वो बाहर अन्य जिलों में जाकर अपनी परीक्षाओं को अंजाम देंगे। खासतौर से यहाँ पर देखने की बात है कि यहाँ पर जो नब्बे हजार अभ्यर्थी यहाँ पर अजमेर में आ चुके हैं, उसको लेकर पुलिस प्रशासन ने जगह जगह इनके ठहरने का व्यवस्था रखी गई है, खाने पीने की व्यवस्था रखी गई है। खास तौर से देखने वाली बात है कि एक साथ एक लाख अभ्यर्थी जब यहाँ पर आए हैं तो उनको लेकर के ट्रैफिक व्यवस्थाओं को भी पूरी तरीके से दुरुस्त रखा गया है। यहाँ के जो ट्रैफिक इंचार्ज जगह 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 पर पूरी ट्रैफिक व्यवस्थाएं देखी गई है, जिससे किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो। स्थानीय प्रशासन ने अभ्यर्थियों के लिए पूरी तरीके से इंतजाम किए हुए हैं, किसी तरीके से कोई परेशानी नहीं हो। रोडवेज विभाग और ट्रेन रेल रेल विभाग ने भी पूरी तरीके से अभ्यर्थियों के लिए इंतजाम किया है कि किसी तरीके से अभ्यर्थियों को आने और जाने में भी परेशानी नहीं हो। जी शुभेंदु।
जावेद, जरा आगे जाइए, छात्रों से जरा बात कीजिए, छात्रों के साथ जो उनके परिजन है उनसे भी बात करके देखिए उनका क्या कहना है, उनको कोई परेशानी है, कोई मुश्किल है?
देखिए, इस वक्त यहाँ पे कई अभ्यर्थी हमारे साथ में मौजूद है जिनसे बात करेंगे। आप आप यहाँ परीक्षा देना आए यहाँ पर?
हाँ हाँ हाँ।
बताइए, जिस तरीके से आपके प्रवेश पत्र में लिखा है कि किस तरीके से क्या क्या नॉर्म्स है, वो नॉर्म्स फॉलो किया आपने?
हाँ।
देखिए, कई अभ्यर्थी तो पूरे नॉर्म्स फॉलो करके आए हैं और कई अभ्यर्थी जिस पूरी पूरी शर्ट भी यहाँ पे पहन के आए हैं, उनके परिजन भी यहाँ पे मौजूद हैं, सब लोग आए हैं। इंडिया न्यूज में स्वागत है भैया आपका। परीक्षा देना है?
हाँ सर।
परीक्षा देना है।
हाँ।
जिस तरीके से अब आपके यहाँ पर जो प्रवेश पत्र में लिखा हुआ है टी शर्ट्स वगैरह पहन के आना है, वो सब फॉलो किया है आपने?
हाँ जी सर।
क्या महसूस कर रहे हो यहाँ पर परीक्षा देना है आप?
सर बढ़िया।
देखिए, अभी सभी अभ्यर्थी जो है पूरी तरीके से परीक्षा की तैयारी में लगे हैं, पूरी तरीके से बात करने में भी सक्षम नहीं दिखाई दे रहे हैं। कुछ जो यहाँ पे पुलिस प्रशासन इतनी ज़्यादा मुस्तैदी है कि सिर्फ अभ्यर्थियों को ही अंदर भेजा जा रहा है, उनके परिजन है जो बिल्कुल बाहर है, बिल्कुल मेन गेट के उनको रोका जा रहा है। उनको उनसे अभ्यर्थी के जो परिजन है उनसे अपन बात करने में भी पूरी तरीके से सक्षम नहीं हो पा रहे हैं, क्योंकि अभ्यर्थी के परिजन जो है बाहर है। जी शुभेंदु।
हम्म, अभ्यर्थियों के परि, जो परिजन हैं वो अभी तक दूर हैं, उनसे बातचीत थोड़ा संभव नहीं हो पा रही है, लेकिन 13 से 15 मई तक ये परीक्षाएं होनी हैं, दो पाली के अंदर ये परीक्षाओं को संपन्न किया जाना है, सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्थाएं। लेकिन इससे पहले जब रीट को लेकर के तस्वीरें देखने को मिली थी जावेद, तो उस वक्त बड़ी लोगों की भीड़ देखने को मिली थी, जो अभ्यर्थी थे वो बड़ी संख्या में राजस्थान में पहुंचे थे और इस दौरान हमने देखा था कि जितनी तैयारियां सरकार के द्वारा की गई, प्रशासनिक अमले के द्वारा जो तैयारियां की गई थी वो भी उस दौरान नाकाफी नजर आ रही थी।
उसमें भी कमी नजर आ रही थी क्योंकि बहुत बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हुए थे। तो ऐसा आगे इस परीक्षा के लिए पुलिस कांस्टेबल परीक्षा को लेकर के ऐसी परिस्थिति आगे ना नजर आए, इसके लिए कुछ पहले से एहतियाती तौर पर कदम उठाए गए प्रशासन के द्वारा।
देखिए शुभेंदु, जाहिर सी बात है कि अब तक जो भी परीक्षा हो रही है इसमें बहुत सारी अव्यवस्थाएं देखी गई थी, लेकिन इस वक्त जो इस बार जो परीक्षाएं इनकी जो कांस्टेबल की परीक्षाएं हो रही है इसमें खास तौर से इंतजाम देखे गए हैं। पहले सेंटर कम होते थे, लेकिन अभी इस बार सेंटरों की संख्या भी बढ़ा दी है। पुलिस पुलिस का जाब्ता भी बहुत ज्यादा मौजूद कर दिया गया है। जगह जगह पर पहले जैमर नहीं लगाए गए थे, लेकिन इस वक्त इस परीक्षा में जगह जगह जैमर लगाए गए हैं कि हो सकता है कि कहीं कोई कोताही नहीं हो जाए। पूरी प्रशासन, पूरी पुलिस प्रशासन, जिला प्रशासन पूरी तरीके से इसमें मुस्तैद है। इस बार कोई भी कोताही होने की संभावना यहाँ देखी नहीं जा रही है। बहुत से विभिन्न सेंटर यहाँ पे लगभग अजमेर जिले भर में सत्ताईस सेंटर यहाँ पे बनाए। सत्ताईस सेंटरों के अंदर कहीं पे भी ऐसा नहीं है कि जहाँ जैमर नहीं लगाए। हर एक सेंटर पे जैमर है, हर एक सेंटर पे ड्रोन से भी नजर रखी जा रही है, हर एक सेंटर पे चप्पे चप्पे पे सादी वर्दी में पुलिस प्रशासन तैनात है। जी शुभेंदु।
जावेद, लेकिन अलग अलग जगहों से कुछ ऐसी रिपोर्ट भी सामने आ रही है कि कुछ ऐसे भी गिरोह सक्रिय हैं जो कि छात्रों को पास कराने के लिए पैसे लेकर के उनको पास कराने की तैयारी कर रहे हैं। तो ऐसे गिरोह को कहीं सक्रिय ना नजर आए जिस वक्त आप जिस परीक्षा केंद्र के बाहर हैं, बाकायदा इसको लेकर के तैयारियां की गई हैं क्या? क्रॉस चेक कितना, किस लेवल तक किया जा रहा है? क्या क्या वहां पर सिक्योरिटी जो चेक हैं, जो छात्रों को चेक किया जाता है कि सबसे पहले नकल की कोई सामग्री ना लेकर के जाए, एडमिट कार्ड देखा जा रहा है, क्या वो सुरक्षा सिक्योरिटी जो चेक है वो किस लेवल तक है?
देखिए, जो सुरक्षा व्यवस्था है और जांच लेवल है वो बहुत हाई लेवल का है। यहाँ पर आ, किसी भी संदिग्ध को देखा जा रहा है तो पुलिस प्रशासन उससे पूरी तरीके से पूछताछ की जा रही है। आ, किसी भी छात्र के साथ में अगर कोई व्यक्ति अकेला कोई बैठा है या बातचीत कर रहा है तो उससे भी पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से जांच कर रहा है। जिस तरीके से देखा जा रहा है कि प्रदेश भर में कई हजार पैसे लेके अभ्यर्थियों को पास करने की बात की जा रही है, पाँच पाँच आठ आठ लाख रुपए देके उनको पास करने की बात की जा रही है। कुछ कल कल एक रात को भंडाफोड़ हुआ है जयपुर के अंदर, इस तरीके ATS ने भंडाफोड़ किया है, उसको लेकर के भी पुलिस प्रशासन और ATS की जो है टीम है पूरी तरीके से तैयार है। किसी तरीके से कोई कोताही यहाँ नहीं हो जाए, किसी तरीके से कोई लोग यहाँ से गड़बड़ी नहीं कर दें, किसी तरीके से कोई यहाँ पे जो है नकल वाला मामला पैदा नहीं हो जाए, इसको लेकर के यहाँ की जो सीआईडीज हैं या ATS की जो टीम्स हैं या प्रशासन के जो लोग हैं, पुलिस प्रशासन के जो लोग हैं, चप्पे चप्पे पर तैनात है इस, इस ताकि इस, इस जो नकल की जो बातें हैं या फिर किसी तरीके से पैसा लेके अभ्यर्थियों को पास कराने वाली बात है उस पर अंकुश लग सके, लग सके। जी शुभेंदु।
बिल्कुल, अंकुश लगाने के लिए इस पर बहुत हद तक प्रशासन के द्वारा कदम उठाए जा रहे हैं। जावेद, आप इस पर पूरी खबर पर लगातार नजर बनाए रखिए। बहुत शुक्रिया फिलहाल के लिए, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे।